हेलो एब्रीवन विश्कुरू क्लास इसमें आप शब का हार्दिक श्वागत है आज की क्लास को श्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे परमेकरण गुलांक क्या होता है रेस्नलाइजिंग फेक्टर जिसको हम लोग सौर्ट में लिखते हैं आर एफ तो परमेकरण गुलांक क्या होता है इसकी क्या अवधार्ण होती है क्या इसका कॅंसेप्ट है इसको समجھते हैं दखिए होता क्या है माल लेते है दो अपर मे संख्या है कैसी संख्या है अपर में A और B ये संख्या कैसी है ये एक अपर में संख्या है और ये भी एक अपर में संख्या है लेकिन इन दोनों का गुणा इन दोनों को जब हमने मल्टिप्लाई कर दिया गुणा कर दिया तो इनका जो गुणनफल आया वो आया A B और A B कैसी संख्या है? यह है एक पर्मे संख्या यनि कि दो अपर्मे संख्याओं का गुड़न फल एक पर्मे संख्या है और जब भी ऐसा होता है तो ये दोनों संख्याएं एक दूसरे की परमे करण गुलांक कहलाते हैं मतलब A का जो परमे करण गुलांक होगा वो B होगा और जो B का परमे करण गुलांक होगा वो A होगा तो जब दो अपरमे संख्याओं का गुलांफल एक परमे संख्या होता है तो वो दोनों अपर्मे संख्याएं परस पर्मे करन गुलांक कहलाती है दोनों का गुलन फल एक पर्मे संख्या है तो A का पर्मे करन गुलांक होगा B और B का पर्मे करन गुलांक होगा A अब पर्मे करण गुलांक निकालने के लिए कुछ सर्थे होती हैं और कुछ नियम होते हैं जिनको बारी-बारी से समझ लिते हैं सबसे पहली बात जैसे अगर हम कहें कि एक अपर्मे संख्या है A की पावर 1 by N एक अपर्मे संख्या है ये कैसी संख्या है ये एक अपर्मे संख्या है ठीक है तो अगर हमें इस टाइप से कोई संख्या दे दी जाए A की पावर 1 by N A की पावर 1 by N को हम क्या लिखते हैं ये मैंने आपको पिशली क्लास में पताया था क्या लिखते हैं करणी घात N A यनि कि ये क्या होता है ये होता है A का A का N वा मूल A का N वा मूल तो यदि कोई संख्या इस प्रकार की है A की पावर 1 by N तो और वो कैसी संख्या है अपर्मे संख्या है तो इसका जो पर्मे करण गुडांख होगा RF जो होगा वो होगा A की पावर 1 minus 1 by N क्या होगा A की पावर 1 minus 1 by N यहां पर हम आपको जरूर बताएंगे एक चीज क्या की N जो है वो positive है N कैसा है positive है यह मैंने आपको last class में समझाया हुआ था कि N जो है वो positive क्यों होना चाहिए धनात्मक क्यों होना चाहिए क्योंकि जो करणी घात होती है वो धनात्मक नहीं हो सकती है जिन लोगों ने पिछला class नहीं देखा है प्लीज पहले वो देख लीजेगा तो N positive है तो 1 upon N जो होगा वो भी positive होगा यदि N धनात्मक है तो 1 upon N भी धनात्मक होगा और उस इस्तिती में इसका जो परमेकरण गोडान्ख होगा वो होगा एकी पावर 1-1 by N एक्जामपल ले लेते हैं माल लेजी हमने आपसे कहा है एकी पावर 2 by 3 यहाँ पे आप दिखिएगा एकी पावर 2 by 3 की जगे हम एकी पावर 1 by 3 कर लेते हैं नहीं तो आप confused हो जाएंगे एकी पावर 1 by 3 यहाँ पे क्या है 1 upon N एन कितना हो गया 3 और 3 जो है वो धनात्मक होता है यानि N हमारा positive है तो इसका अगर हम आपसे कहें कि जो परमेकरन गुडांग होगा RF होगा वो कितना होगा एकी पावर 1 minus 1 upon N यहाँ पे N कितना है 3 तो 1 minus 1 upon 3 यहनि कितना हो जाएगा एकी पावर 2 by 3 तो A की पावर 1Y3 के लिए जो परमे करण गोडांक होगा गो हो जाएगा A की पावर 2Y3 अब यहाँ पर मैंने आपको बता हुआ था अगर A की पावर 1YN की जगहे पर सपोज यह आ जाती है A की पावर PYQ तो क्या होगा ध्यान दीजे यह भी क्या है A की पावर जो PYQ होगा इसका परमे करण गोडांक क्या होगा RF क्या होगा तो आप भी समझ देजे वो क्या होगा A की पावर 1-PYQ A की पावर 1-PYQ सेम होई चीज है जबकि यहाँ पर कंडिशन क्या है कंडिशन है P and Q यह दोनों धनात्मक होना चाहिए और जो P की वैल्यू है वो Q से छोटी होनी चाहिए यह दो सर्ते है P और Q दोनों धनात्मक होने चाहिए और P Q से छोटा होना चाहिए ठीक है तो यहाँ पर यह पहला नियाव हम लोगों ने समझ लिया है एक बार और इसको जल्दी से रिपीट करते हैं दो अपरमे संख्याओं का गोड़ा एक परमे संख्या है तो वो दोनों ही संख्याओं एक दूसरे की परमे करण गोड़ान यहनि की RF rationalizing factor कहलाती है पहला नियम हमने आपको बताया माल लेते हैं कि एक पावर वन बाई एन यह एक अपरमे संख्या है यहाँ पर एन कैसी है पॉजिटिव है यह धनात्मक है तो वन बाई एन भी धनात्मक होगा तो इसका जो परमे करण गोड़ान कोगा वो होगा एक पावर वन माइनस वन गटा एन को गटा देंगे तो जो भी आएगा वो हमारा आरेफ हो जाएगा इसके लिए हमने एक जाय मद लिया एक ही पावर 1 वाई थृ कि यह पावर 2 अब यह तो 1 by n है, suppose यह 1 by n नहीं होता, बलकि PYQ होता, जैसे 1 बटा 3 ना होके, 2 बटा 3 होता तो क्या करेंगे, तो एक ही पावर PYQ अगर यह एक अपर में संख्या है तो इसका जो RF होगा वो होगा एक ही पावर 1 minus PYQ, यहीं सेम है बिल्कुल बसरती सर्त क्या है सर्त यह है कि PYQ positive होना चाहिए क्योंकि 1 upon n positive होना चाहिए तो PYQ positive होना चाहिए और ऐसा होने के लिए क्या जरूरी है कि P और Q दोनो positive हो, ठीक है Q कभी भी negative नहीं हो सकता है तो जब Q negative नहीं हो सकता है तो P भी negative नहीं होना चाहिए तो दोनों positive हों दूसरी सर्थ यह है कि P Q से छोटा हो यह अभी आपको समझ में आ जाएगा कि P जो है Q से छोटा क्यों होना चाहिए अगले नियम में ठीक है जो इसकी और सर्थ है वो क्या है वो आप लोग ध्यान दीजेगा इसकी जो सर्थ है वो यह है कि एको सरल्तम घात रूप में लेना चाहिए सरल्तम घात रूप में लेना चाहिए इसका तातपर क्या हुआ इसका मतलब क्या हुआ चलिए इसको समझ लेते हैं माल लिजे आपके पास एक कोई सवाल है वो है अंडर रूड यहां लिखाया करणी गात तीन है माल लिजे और यहां लिखाया अंदर फोर अब हम सब लोग जानते हैं कि जो फोर है वो अपने आप में एक घातांख है कितना टू स्कुएर जो फोर है वो घात का सरलतम रूप नहीं है हम फोर को भी घातांख रूप में प्रदर्शित कर सकते हैं तो वो आमें करना पड़ेगा क्यों क्युकि सर्त यह है कि जो ए क्या होता है अभे मैं आपको बताया इस तरीके से यह करनी गात कितनी है एन है और अंदर क्या है तो ए जो होना चाहिए वो हमेशा सरलतम घात रूप में लेना चाहिए तो एक ही जगह यहाँ पर कितना है 4 है, तो 4 को हम घात रूप में पहले देखेंगे क्या वो प्रदर्सित हो सकता है तो हम देख सकते हैं कि जो 4 होता है वो 2 की पावर 2 यानि 2 का बर्ग होता है तो उस कंडिशन में हमारा वन जाएगा क्या करणी घात 3 रहेगी यहाँ हो जाएगा 2 का स्क्वेर अब इसकों कैसे लखेंगे 2 का स्क्वेर करणी घात जब यहाँ पर 3 होती है तो इसका मतलब होता घात कितनी हो जाएगी 1 वटा 3 घात के ऊपर जब घात होती है तो घातों का गुणा हो जाता है तो 2 का जब 1 वटे 3 में गुणा होगा तो यह हो जाएगा 2 वटा 3 तो उस इस्तती में हो जाएगा 2 की घात 2 वटा 3 तो एक को हम हमेशा सरलतम घात रूप में लेंगे अगर यहां पर लिखा होता सपोज यहां पर लिखा होता 5 और यहाँ करणी घात कितनी होती 3 अब हम सब लोग जानते है कि 5-1 कैसी संख्या है 5-1 अभाज्य संख्या है और अभाज्य संख्या का मतलब है कि इसके गुणनखन नहीं किया जा सकते इसको और घातों में नहीं तोड़ा जा सकता है तो पाँच जियों की तो रहेगा तो उस इस्तितीम ये बन जाएगा पाँच की घात कितना एक वटा तीन लेकिन यहाँ पर जो चार है वो स्वैम में हो जाता है दो का वर्ग तो यह हो जाएगा दो की घात दो वटे तीन तो जो भी हमें प्रिश्ण दिया जाएगा जो भी हमें परमे संख्या दी जाएगी पहले उसमें हम जो ए होगा उसको सरलतम घात रूप में परिवर्तित कर लेंगे और उसके बाद हम उसका परमे करण गुलांक गयात करेंगे जैसे एक सवाल लेते हैं मालेजे हमने सवाल ले लिया यहां करणी गात हमने ले लिया 3 और यहां ले लिया 27 करणी गात थोड़ी बदल देते हैं करणी गात ले लिया हमने मालेजे 4 वो यहां ले लिए 27 अब यहां पर जो अंदर संख्या लिखी है यानि कि जो A है वो है 27 जब हम 27 के गुड़नखंड करते हैं तो वो हो जाते हैं 3 into 3 into 3 इसका मतलब 3 की पावर 3 तो जब 27 को हम सरलतम घातों हम लिखेंगे तो वो जाएगा 3 की घात 3 तो हम इसको ऐसे लिखेंग तीन की घात 3 और करणी घात 4 अब 3 की घात 3 है करनी घात 4 है तो इसको ऐसे समझ लेजेगा 3 की घात 3 और यह जो करणी घात है जब यह उधर जाएगी तो यह कोड़ा चार अब जब 3 का जब एक ही घाथ P बटे Q होता है तो इसका जो परमेकरण गोडांक होता है वो होता है एक ही घाथ 1-P Y Q सर्त क्या बताई थी हमने P और Q पोजिटिव होना चाहिए यहाँ देखो P कितना है 3 Q कितना है 4 दौन पोजिटिव है दूसरी सर्थ यह थी कि P Q से छोटा होना चाहिए P 3 है Q 4 है तो P जो है वो Q से छोटा है तो हम सीधे सीधे जब इसका RF निकालेंगे तो वो हो जाएगा कितना 3 की गहात 1-3 मटे 4 4 यह कम 4, 4 में से 3 गई 1 तो यह बन जाएगा 3 की गहात 1 मटे 4 ठीक है तो जो हमारी अगली सर्थ है वो यह है कि एक को हम हमेशा सरलतम रूप में लेते हैं इसके वाल अगली सर्थ होती है अगर हम तीसरी सर्थ की बात कर रहे है तो वो होती है कि जो भी हमारा Pirmheakram गुलांक होता है जो RF होता है उसमें जो गहात होनी चाहिए होना चाहिए एक से कम होना चाहिए तो इस तरह से ये एक और सर्थ होती है कि परमेकरन गुणान कम है जो घात आनी चाहिए वो एक से कम होनी चाहिए अब हम लोग कुछ सवाल लेते हैं उन सवालों के माद्यम से इसको और बहतर तरीके से समझते हैं यहाँ पर मैंने तीन सवाल लिये हैं और इन तीनों को एके करके हल करते हैं यदि बात करें हम पहले प्रश्ण की वो क्या है अंडरूर्ड आठ इसका परमे करण गुडान ग्याद कीजिए तो हमें दो-तीन बाते याद रखनी है अंडरूर्ड आठ का मतलब क्या होता है अंडरूर्ड आठ का मतलब होता है आठ की गाद एक बटे दो वर्गमूल में करणी गाद यहाँ पर दो होती है जो की लिखने की आवश्यक्ता नहीं होती है तो अंडरूर्ड आठ का मतलब होता है 8 की घात 1 बटे 2 तो यह हमारा किस टाइब का format बन गया यह हमारा बन गया A की घात 1 बटे N इस टाइब का यह format बन गया A की जगे पे क्या है 8 है और N की जगे पे 2 है तो 1 बटा N हमारा जो है वो positive है कोई दिक्कत नहीं बिल्कुल सही है लेकिन जो A है वो कितना है? 8 है और हम सब लोग जानते हैं कि 8 को हम और घातान को रूप में प्रदर्शित कर सकते हैं क्यों? क्योंकि हमारी जो दूसरी सर्थ है वो ये कहती है कि A को सरलतम घातों के रूप में लिखना चाहिए तो अगर हम 8 के factor करेंगे तो वो हो जाते हैं 2 x 2 x 2 यानिकि 2 की power 3 तो हम 8 की जगह पर कितना लिख लेंगे? 2 की power 3 और उसकी power कर देंगे 1 x 2 जब power के ऊपर power होती तो उनका multiply हो जाता है तो जब हम 3 का multiply करेंगे 1 x 2 से तो हो जाएगा 2 की power 3 y 2 2 की power 3 y 2 अब आप देहां से लिखिए मेरा जो अगला format था वो क्या था? वो था a की power pyq a की power pyq का जो परमेकरन गुडांग होता है वो होता है a की power 1 minus pyq यह होता है a की power 1 minus pyq होता है बसरते p और q दोनों positive होना चाहिए बिलकुल सही p q से छोटा होना चाहिए अब यहाँ पर आप देखिए p और q दोनों positive है बिलकुल सही बात है लेकिन जो p है वो हो गया अब 3 और q हो गया 2 यहनि अब p जो है वो q से बड़ा है जबकि हमारी सरत क्या थी कि जो p है वो q से छोटा होना चाहिए ऐसा क्यों ऐसा इसलिए कि जब भी हम परमेकरन गुलान के गयात करते हैं तो परमेकरन गुलान गयात करने के लिए गहात हमेशा एक से छोटी लेनी होगी और जो परमेकरन गुलान काएगा उसमें भी गहात हमेशा एक से छोटी होनी चाहिए चाहिए तो इस इस्तिती में हम क्या करेंगे इस इस्तिती में हम इसको हम ऐसे लिख सकते हैं 2 into 2 की पावर 1 by 2 3y2 क्या होता है 3y2 का मतलब होता है 1 plus 1 by 2 यह होता 3y2 1 and half एक और आधिय को जोड़ दो तो बन जाता 3y2 तो 3y2 को हम क्या कर सकते हैं 2 घातों में तोड़ देंगे और हम सब जानते हैं कि समान आधार की संख्याओं का जब गुणा होता है तो गुणनफल में घातें जुड़ जाती हैं तो 2 गुणा 2 की घात 1 वटे 2 करेंगे तो बन ज संख्या हैं लेकिन यह जो है 2 की घात 1 वटे 2 यह अपर्मे संख्या है और इसको हम क्या बनाएंगे पर्मे बनाएंगे तो अब आप देखिए 2 की घात 1 वटे 2 अगर हम इसके लिए पर्मेकरन गुणानक निकालें तो कितना होगा 2 की घात 1 माइनस 1 वटे 2 यानि 2 की घात 1 एक वटे दो तो इसका जो परमेकरण गुणानक होगा वो होगा दो की घात एक वटे दो ठीक है परमेकरण गुणानक हमारा दो की घात एक वटे दो ही होगा ठीक इसको एक और तरीके से समझाने कोशिस करते हैं यहाँ पर मैंने घातें पहले एखटी कर ली फिर उनको तोड के बताया है यदि हम घातें ना एकट्टी करें तो भी आप समझ सकते हैं देखें कैसे यह है अंडरूड 8 यह आठ का बर्गमूल तो हम इसको लिख सकते हैं अंडरूड के अंदर 2 into 2 into 2 यहनी 8 को हमने क्या किया सरलतम रूप में लिख लिया और 8 का सरलतम रूप क्या होगा 2 into 2 into 2 into 2 सरलतम रूप से मतलब है कि उसके जो भी फैक्टर है जो गुड़नखंड है वो हमको कर लेने हैं तो 8 के गुड़नखंड हो गए 2 गुड़ा 2 अब यहां पर वर्मूर निकल ला है करनी घात होती 2 तो 2-2 के जोड़े बनेंगे तो 2 का एक जोड़ा यह बन जाएगा त क्यू़कि यह तो पर्मय संख्या है लेकिन जो अंडरूड 2 है यह एक अपर्मय संख्या है और अंडरूड 2 का मतलब होता है दो की घात एक वटे 2 तो अब हमें इसका पर्मेक्रण गुड़ांग निकालेंगे तो क्या हो जाएगा दो की घाद एक माइनस एक वाटे दो यानि दो की घाद एक वाटे दो और दो की घाद एक वाटे दो को हम फिर से कह ले सकते हैं अंडरूड दो तो इसका जो परमेक्रन गुणांग होगा वो होगा अंडरूड दो अब आप चेक भी कर सकते हो संख्या अमारी क्या थी दो अं संख्या है पर में संख्या है दो अंडरूट दो कैसी संख्या है अपर में अंडरूट दो कैसी है अपर में दो अपर में संख्या हो के बड़न पर एक पर में संख्या होना चाहिए अब बात करते अगले सवाल की अंगला सवाल है करणी घात कितनी है तीन है और अंदर जो 36, तो हम 36 के बेटा फिर से क्या करेंगे, factor करेंगे, क्योंकि हमें इसको सरलतम रूप में लिखना होगा, तो जब हम factor करेंगे, तो हो जाएगा 2 into 2 into 3 into 3, यह इसके हो जाएगे factor, उस condition में आप देखेगा, तो यह कितना हो जाएगा, करणी कहात रहेगा 3, यहां हो जाएगा 2 into 2 into 3 into 3, जब हम इसको अलग लग करेंगे, तो यह हो जाएगा, 2 की power 2 into 3 की power 2, और पूरे पर करणी कहात कितनी है, 3, तो यहां पर हम लिख सकते हैं, 1 वटा 3, बराबर देखेगे क्या होगा, अभी हमने आपको एक कल की ग्लासम बताया था, एकी power M into B की power M, बराबर होता है, A into B की power M, यह अगर A और B का गोणा हो रहा है, और पूरे के उपर power M है, तो इसको जब हम बिस्तारित करेंगे, अलग लग लिखेंगे, तो यह A के power M into B की power M, यह हो जाएगा, तो यहां पर देखिए, यहां पर पहला जो A है, वो क्या है, और पूरे के उपर power कितनी है, 1 by 3, तो जब हम इसको open करेंगे, तो क्या हो जाएगा, 2 की power 2 की power 1 by 3 into 3 की power 2 की power 1 by 3, यहां पर आप देखिए, गहात के उपर गहात है, और जब गहात के उपर गहात लगी हो, तो गहातों का गुणा हो जाता है, तो जब 2 का 1 by 3 में गुणा कर करेंगे, तो यह जाएगा, 2 की power 2 by 3 into 3 की power 2 by 3, अब बिटा यहां पर देखिए, दो संख्या है, एक है इसमें, दो की घात 2 बटा 3, एक है, तीन की घात 2 बटा 3, और हमें इसका क्या निकालना है, परमेकरन गुणांक, आर एफ निकालना है, तो अब हमें इन दोनों के क्या होगा, तो देखिए, 2 की power 2 by 3, यहां पर देखिए, किस format में यह बन गया है, यह हमारा format है, A की power PYQ, यह format है, यहां से देखिए, A की power PYQ, सर्थ क्या बताई थी, PQ positive होना चाहिए, देखो, P और Q दोनों positive है, दूसरी सर्थ बताई थी, PQ से छोटा होना चाहिए, तो P जो है, वो Q से छोटा भी है, तो उस इस्तिती में इसका जो RF मैंने बताया, वो क्या बताया, A की power 1 minus PYQ, तो इसका हो जाएगा, 2 की power 1 minus 2 by 3 into, फर इसका कितना हो जाएगा, 3 की power 1 minus 2 by 3, जब 2 की power 1 by 3, यह solve करेंगे, तो यह हो जाएगा, 2 की power 1 by 3 into ही हो जाएगा, 3 की power 1 by 3, तो अब दोनों के घात कैसी है, सेम है, तो इसको हम मिला के भी लिख सकते हैं, 2 और 3 का कर देंगे गुणा, तो 6 की power 1 वटा 3, यह इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, 6 और करनी घात कितनी लिख देंगे, 3, वो यह हमारा हो जाएगा, answer, बात करते हैं, last सवाल की इसक 4 के ऊपर करनी घात कितनी है, 5 है, और divided by, य Committee में लिखा है, 16 और करनी घात कितनी है, 5 है, अब यहाप आप देखेँगी, जो 4 और 16 हैं, इंदोनों को हम और तोड़ सकते हैं, इनके गुणादखंड कर सकते हैं, तो जब हम 4 के गुणादखंड करते हैं, तो वो हो जाते हैं 2 गोणा 2 यहनि 2 की घाट 2 हो जाता है और जब हम 16 के गोणाद खन करते हैं तो वो हो जाते हैं 2 गोणा 2 गोणा 2 गोणा 2 यहनि 2 की घाट 4 हो जाता है जब हम इनका सरलतम रूप लिखेंगे तो यह किसके बराबर हो जाएगा 2 multiplied by 4 4 को हम लिख सकते हैं 2 का square और इसकी करनी तो इसको लिख सकते हैं 1 बटा 5 divided by 16 को मिल सकते हैं 2 की घाट 4 और करनी घाट 5 तो यहां घाट आ जाएगी 1 बटा 5 बराबर 2 इन 2 यहां घाट के उपर घाट लगी है तो घातों का गोणा हो जाएगा तो हो जाएगा 2 की घाद 2 बटा 5 और divided by 2 की घाद 4 बटा 5 4 का गुणा ये खोटे 5 में करेंगे 4 बटा 5 अब देखेंगे बिटा यहाँ पे 2 ये complete तर इसका अब तर इसकी पावर कितनी है 1 है यहाँ पे into इनी गुणा हो रहा है 2 की पावर 2 वाई 5 divided by 2 की पावर 4 by 5 अब उपर दिखे इसका क्या 2 की घात 1 आधार कितना है 2 है यह है 2 की घात 2 बटे 5 यहाँ आधार कितना है 2 है आधार बिलकुल समान है इनका गोड़ा होगा तो यह घाते आपस में जुड़ जाएंगी तो 1 प्लस 2 by 5 करेंगे तो यह हो जाएगा 7 by 5 तो उपर हो जाएगा 2 की पावर 7 by 5 और नीचे हो जाएगा 2 की पावर 4 by 5 ठीक है अब क्या करेंगी अब हम सब जानते हैं यहाँ पर आप दिखेगा उपर आधार 2 है नीचे भी आधार 2 है और जब आधार समान होते हैं तो भाग में क्या होगा उपर की घात में से नीचे की घात घट जाएगी उपर की घात में से नीचे की घात घट जाएगी तो उस इस्तिती में यह बन जाएगा क्या 2 की घात 7 by 5 में से हम घटा देंगे 4 by 5 तो यह बरावर जाएगा 2 की घात 3 by 5 है तो क्या तरीका मैं ने आपको बताया यह क्या है एक की पावर पीवाइड क्युः एक पावर पीबाइड क्यू पे और पॉजिटिव एंपी क्यू से च्योटा है तो क्या हो गा है दो गजाद एस और माइनस 3 तो ठीक है, यदि आपको एक बार में समझ नहीं आता है, तो दुबारा भी देखिए, आपको जरूर समझ में आ जाएगा, ठीक है, फिर भी यदि कोई doubt रहता है, कोई question है, पूछिए, आप लोग देख सकते हैं, कि यहाँ पर board उपर हमने एक table बना दी, एक सारणी बना दी ह आपको समझाने के लिए, एक सारणी में सब कुछ, जैसे पहला इसमें बिंदू लिखा है, एकी पावर वन बाई एन, इसका जो परमेकरण गुडांग होगा, वो होगा एकी पावर, वन माइनस वन बाई एन, अगर इसको और solve करेंगे, तो इसको हम यह भी लिख सकते हैं, एकी पावर एन माइनस वन बाई एन, ठीक है, सर्थ क्या है, एन पॉजिटिव होना चाहिए, दूसरा यहापे पॉइंट है, अगर लिखा है, एकी पावर पी बाई क्यू, तो इसका जो परमेकरण गुडांग होगा, वो होगा, एकी पावर वन माइनस पी बाई क्यू, इ इससे की पी बटे क्यू, इसका जो मान है, वो एक से कम रहे, यदि ये एक से ज़्यादा होता है, तो यहाँ पर मैंने लिखा है, यदि पी बाई क्यू एक से बढ़ा है, तो पहले घात में से एक को क्या कर दीजे, घात एक कम कर लीजे, तब हम परमेकरण गुडांग ग्य सिदे सिदे एक ही पावर, पी वाई क्यू हो जाएगा, कैसे, इसका हम एक दो सवाल करवा देते हैं आपको, ठीक है, बाकी की सारी बात हैं आपको समझ में आ जाएंगे, आप लोग देख सकते हैं, बोड पर मैंने तीन सवाल लिये हैं, इन तीन पृस्णों को आप लोग स तो ये घात बन जाएगी एक वटे तीन, घात के ऊपर घात है तो इनका गोणा हो जाएगा, तो हो जाएगा साथ की घात, चार वटे तीन, अब आप लोग देख सकते हो बिटा, यहाँ पे ऊपर लिखा है चार और नीचे लिखा है तीन, यानि अंस बड़ा है, हर छोटा ह उस इस्तिती में क्या होगा, जो चार वटे तीन होगा, यह एक से बड़ा हो जाएगा, और हमने आप से कहा है, यदि एक से बड़ा है, तो पहले एक घात घात घाता दीजिए, यानि चार वटे तीन में से एक घात कम करोगे, तो चार वेर्जीम लोगे तीन एकम, तीन तो मतलब यह हुआ कि हम कह सकते हैं कि हमें जो परमेकरण गुलांक निकालना है वो किसका निकालना है साथ की घात चार बटे तीन का नहीं निकालना है बलगी एक बटे तीन का तो चार की घात साथ की घात एक बटे तीन का हम परमेक्रम गुणालंक निकालेंगे चीक है वो क्या होगा अब आप देख सकते हो एकी पावर वन बाई एन का क्या होता है एकी पावर वन माइनस वन बाई एन तो यह हो जाएगा साथ की घात दो बटा तीन ठीक है अब आप लोग अच्छे से समझ दीजेगा एक बार इस सव साथ की घात चार बटा तीन बेटा चार यानि अंस है तीन हर है अंस बड़ा है तो चार बटे तीन जो होगा वो एक से बड़ा होगा और मैंने आप से कहा है यदि पी बटा क्यू एक से बड़ा है तो हम पहले उसमें से एक घात घटा लेंगे तो जब चार बटे तीन में स चार वटे तीन ना लेनी है बलकि केवल एक वटा तीन यहीं साथ की घात एक वटे तीन का जो परमेकरण गुडानक होगा वही साथ की घात चार वटे तीन का होगा तो यहां पर देखिए एक वटा तीन यहीं एक वटा एन लिखा है तो परमेकरण गुडानक हो जाएगा एक minus 1 वट्ट एन यहनि minus 1 वट्ट दिन यहनि की 2 वट्ट दिन साथ की घात 2 वट्ट थिन बात करते हैं अगले सवाल की प्लत की घात लिखा है minus 2 वट्ट दिन अभी हमने आपको एची लिखो आई है A की power minus P by Q इसका जो पर मे करन गोणानक होता है वो होता है A की पावर PYQ यहीं सीधे सीधे माइनस को प्लस में कनवर्ट कर देते हैं सर्त क्या होती है हमारी सर्त वही है कि PQ से छोटा होना चाहिए और P और Q दोनों पॉजिटिव होना चाहिए तो यहाँ पर देखिए P और Q दोनों पॉजिटिव है पी क्यू से छोटा है तो इसका जो पर्मेकर गोनांग होगा वो हो जाएगा सीधे-सीधे 5 की घात 2 बटा 3 अभी एक सवार उखता है कि सर आपने इसको ऐसे लगाया अभी आपने बताया था कि A की पावर PYQ का जो परमेकर गुणांक होता है वो होता है A की पावर 1-PYQ तो क्या हम इसको ऐसे नहीं लगा सकते हैं चलिए ऐसे ही लगा लेते हैं और आपकी गलत फेहमी दूर कर देते हैं देखें यहाँ पर जो PYQ है हमारा वो हो जाएगा माइनस का दो वटा 3 ठीक है चलिए तो इसका ज़र हम RF निकालेंगे बिटा तो वो कितना हो जाएगा वो हो जाएगा 5 की घाद 1-PYQ अब यहाँ पर माइनस पहले ही से लगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा प्लस जब माइनस देखें 1-PYQ अब PYQ क्या है माइनस का दो वटे 3 तो माइनस यह और यह माइनस प्लस हो जाएगी 1 प्लस हो जाएगा 2 by 3 तो वो हो जाएगा कितना 3 प्लस 2 यह निए 5 5 की पावर 5 बाई 3 अब आप देखो बेटा द्यान से 5 बाई 3 जो है यह एक से बड़ा है एक से बड़ा है और अगर एक से बड़ा आता है तो परमेकरण गुडाल की जो घात होती है वो एक से बड़ी नहीं हो सकती तो इस मैंसे हम कितना घटा देंगे एक घटा देंगे तो यह हो जागा कितना 2 बटे 3 तो उस इस्तिती में इसकी जो आंसरा आजाएगा वो हो जाएगा 5 की घात 2 बटे 3 और यहाँ पर आंसर कितना आया था 5 की घात 2 बटे 3 तो आप कैसी भी लगा लिजे, आंसर वही आएगा, ठीक है, यदि इसमें कोई डाउट हो, आप लोग एक बार फिर से पूछेगा, बात करते हैं अगले सवाल की, अगला सवाल है, 6 की पावर माइनस 1 बाई 2, मैंने भी आपको बताया, यहनी A की पावर माइनस PY क्यों हो, य पली, A की पावर माइनस 1 बाई N का A की पावर 1 बाई N, तो उस इस्तिति में इसका जो परमेकरण गुरांक होगा, वो हो जाएगा, 6 की पावर 1 बाई 2, ठीक है, तुल्だ रटना पड़ रहा है, इसको बैस ही लगाते हैं, कैसे, A की पावर 1 बाई N का जो परमेकरण गुरा होता है वो एक की पावर वन माइनस वन वाइन होता है ठीक है लेकिन एक सर्थ और है क्या कि आर एफ जो भी हम निकालेंगे उसमें गहात एक से छोटी होनी चाहिए वो दिमाग में रखिएगा चली ऐसे लगा लेते हैं 6 की पावर माइनस वन वाइन का परमेरिक रण गुडांक क्या होगा 6 की पावर 1 माइनस माइनस वन वाइन यहां वन वाइन कीज़े कितना है माइनस वन वाइन वाइन तो यह जाएगा 6 की पावर 1 प्लस 1 वाइन यह नहीं बराबर 6 की पावर 3 वाइन वाइन यह एक से बड़ा हो गया तो हमें 3Y2 मैंसे एक को कम करना पड़ेगा तो यह कितना आ जाएगा 1Y2 तो जो RF होगा हमारा वो कितना होगा 6 की पावर 1Y2 अब देखिए यहाँ पर जो RF है वो 6 की पावर 1Y2 और यहाँ पर कितना है 6 की पावर 1Y2 तो डिरेक्टली हम निकाल सकते हैं कब जब घात है रणात हमें कोई भी संख्या दी जाती है और उसको solve करना होता है तो जो हर होता है जो denominator होता है उसका परमेकरण करना होता है तो हम कैसे परमेकरण करते हैं और कौन-कौन से परमेकरण गुड़ांख होते हैं उनकी चर्चा कर लेते हैं आप लोग समझाने के लिए यहाँ पर मैंने टेबल बना दी है उसको आप लोग समझ देजीगा बात करते हैं कि हर का परमेकरण क्या होता है तो मैंने लिखाया कि जब कोई भी संख्या ऐसी हो जिसका हर कैसा हो एक अपरमे संख्या हो यह कोई भी संख्या हमें इस रूप में दी जाए अंस बटा हर यहनी एक संख्या हर की रूप में हो एक संख्या हर की रूप में हो और हर कैसी संख्या हो अपरमे संख्या हो हर एक अपरमे संख्या हो तो क्या करेंगे हम उस अपरमे संख्या का क्या निकाल लेंगे परमेकरण गुणांग निकाल लेंगे आरेफ निकाल लेंगे और हम उस आरेफ से हम क्या क तुकि अपरमे संख्या था और जब हम इसके परमे करन गुणां का इसमें गुणा कर देंगे तो यह जो नीचे संख्या बनेगी हर में जो संख्या बनेगी यह अब एक परमे संख्या बन जाएगी ठीक है और यही मेरा उद्देश है कि जो हर है उसको किसमें बदलना है परम संख्या बदल लेंगे अब कौन सी संख्या के लिए कौन सा आरेफ हमें लेना होता है वैसे तो हम आपको बता चुके हैं फिर भी कुछ और विसेश होते हैं उनकी बात कर लेते हैं पहली बात तो हमने आपको बताई है एकी घात एक बटा एन अगर लिखा है यहनि कि करणी घ इनका जो आरेफ होगा वो भी हो जाएगा अंडर रूट 3 क्योंकि इनका गोड़ा हो जाएगा तीन के मरापर ठीक है और इससे भी आप देखेंगे तो यहां एन कितना होगा रूट A में 1Y2 होगा तो यहां भी 1Y2 आ जाएगा A प्लस रूट B यहनि इस प्रकार से कोई संख्या लखी हो 2 प्लस रूट 3 तो A की जगे 2 है और B की जगे 3 है तो A प्लस रूट B इस टाइप की कोई संख्या हो तो इसका आरेफ होगा A माइनस रूट B यहनि इसका जो आरेफ होगा वो हो जाएगा 2 माइनस रूट 3 और 2 दूसरे के होते हैं, ऐसी root A plus root B अगर लखाओ, like root 2 plus root 3, अब देखिए, यहाँ पर A की जगए 2 है, B की जगए 3 है, अगर इस प्रकार की कोई संख्या हो, तो इसका जो RF है, वो क्या होगा, इसका RF हो जाएगा, root 2 minus root 3, और इसका यह हो जाएगा, एक दूसरे के होते हैं, तो root A plus root B का root A minus root B, और root A minus root B का root A plus root B, यह देखिए, A की करणीगा 3 है, प्लस B की करणीगा 3, अगर ऐसी कोई संख्या है, तो इसका RF होगा, A square की करणीगा 3 plus B square की करणीगा 3 minus AB की करणीगा 3 अगर A की करणीगा 3 minus B की करणीगा 3 है तो इसका ये हो जाएगा A square की करणीगा 3 plus B square की करणीगा 3 plus AB की करणीगा 3 ठीक है ये इसका पर्मिकर गुडान खो जाएगा और ये आप लोग याद रखिएगा, बहुत जरूरी है, अब करते हैं कुछ सवाल हल और उस सवाल को हल करने के बाद आपका ये चेप्टर फिनिस हो जाएगा, यहाँ पर देखिए दो सवाल लखिये हुए हैं, पहले हम इस सवाल को हल करते हैं, फिर इसको हल करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ हर है 25 की करणी घात 3 और यहाँ पर जो हर है वो है root 3 minus root 2 तो सीधी सी बात यह है कि हमें यहाँ पर 25 की करणी घात 3 इसका RF निकालना होगा और उसका उपर निचे गुणादर देना होगा यहाँ पर भी सेम वही प्रोसेस करनी होगी अब 25 की करणी घात यहीं तीन हो तो फिर इसका RF क्या होगा परमीक्र गुणाद क्या होगा देखे क्या होगा 25 की करणी घात 3 का मतलब है 25 की घात 1 बटा 3 और 25 जो होता है जब हम इसको सरलतम रूप में लिखेंगे यहीं इसके गुणन खंड करके लिखेंगे तो इसका घातां करूप बन जाएगा पांच की घात 2 तो पांच की घात 2 की घात 1 बटे 3 तो यह हमारा बन जाएगा पांच की घात 2 बटे 3 यहीं हमें अन्सोहर में किसका गुणा करना है पांच की घात 2 बटे 3 के RF का यानि 5 की घाद 1-2 वटे 3, यह हो जाएगा 5 की घाद 1 वटे 3, तो सीधी सी बात यह है, कि इस सवाल में हमें क्या करना है, उपर और नीचे 5 की घाद 1 वटे 3 का गुणा कर देना है, 5 की घाद 1 वटे 3 को हम यह भी लिख सकते हैं, 5 की करनी घाद 3, ठीक है, तो हम 5 की करनी घाद 3 का उपर नीचे गुणा कर देंगे, तो यह हमारा सवाल बन जाएगा 2 in 2, 3 की करनी घाद 3, divided by 25 की करनी घाद, यह नहीं 25 को लिखेंगे, हम 5 की घाद 2 की करनी घाद 3, और गुणा करेंगे, RF का अज स्वार में, तो उपर हो जाएगा 5 की करनी घाद 3, और नीचे भी 5 की करनी घाद 3, इसका गुणा, बराबर देखेगा 2 in 2, अब यहाँ पर देखिए, इसकी भी करनी घाद 3 है, इसकी भी करनी घाद 3 है, तो अंदर इनका गुणा हो जाएगा 5, 15, तो 15 की करनी घाद कित्ती हो जाएगी, 3 हो जाएगी, करनी घाद 3 ही रहेगी, बटे हम देखिए, यहाँ भी करनी घाद 3 है, यहाँ भी करनी घाद 3 है, तो इनका भी गुणा हो जाएगा, तो 5 की घाद 2 का जब 5 में गुणा करेंगे, तो यह हो जाएगा 5 की घाद 3, और करनी आपको बताये था कि अगर इस तरीके से A की पावर N लिखा हो यहां करनी गात N हो तो इस कमान कितना होता है? A होता है तो उस हिसाब से 2 इंटू 15 की करनी गात हो जाएगी 3 और बटे में यह हो जाएगा हमारा 5 और यही हमारा हो जाएगा आंसर बात करते हैं अगले सवाल की अ root A plus root B so, इसमें हम गोणा केतने का करेंगे root 3 plus root 2 का उपर गोणा करेंगे और root 3 plus root 2 का नीचे गोणा करेंगे तो जब देखिए यहाँ भी लिखा है root 3 plus root 2 यहाँ भी लिखा है root 3 plus root 2 तो यह हो जाएगा root 3 plus root 2 का पूरे का whole square divided by अब यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है एक सर्व समिका हम लोगों को जरूर याद होगी a minus b into a plus b यह बराबर होता है a square minus b square यहाँ पर आप देखिए a क्या है root 3 b क्या है root 2 a minus b यहाँ a plus b यह वाली हम सर्व समिका लगा देंगे तो क्या हो जाएगा a का square तो root 3 का square minus b का square root 2 का square ठीक है अब देखिए यहाँ भी उपर एक सर्व समिका लग जाएगी कौन सी सर्व समिका देखिए a plus b का होल square होता है a square plus b square plus 2ab अगर हम यह सर्व समिका यहाँ लगा देते हैं तो a कितना है root 3 तो root 3 का square plus b square root 2 का square plus 2ab यहनि root 3 into root 2 divided by root 3 का square क्या होगा 3 होगा minus root 2 का square 2 होगा यह भी मैंने आपको बताया है बेटा कि अगर under root n का square हो तो यह होगा कितना n यहां बर्ग मूल निकाला यहां बर्ग हो गया है तो करणी घात का गुणा होगा भाई यह बर्ग मूल का मतलब वो ता घात कितनी होती एक बटे दो जब एक बटे दो मैं दो का गुणा होगा तो यह एक हो जाएगा है न तो n तो 3 minus 2 root 3 का square 3 plus root 2 का square 2 plus 2 यह दोनो root है यह नहीं करनी गात सेम है तो 3 minus 6 चे का root हो जाएगा अब बटे में 3 मैं से दो गई 1 3 plus 2 5 5 plus 2 यह हो जाएगा इसका answer ठीक है एक बार आप लोग दोबारा इसको देख लिजेगा पॉस करके समझ लिजेगा कोई doubt रहता है comment कीजेगा यह टेली ग्राम पर आप सर्च करेंगे wish guru classes आपको group मिलेगा उसमें आप joining request भेज दीजेगा मैं आपको वाँ join कर लूँगा वहाँ पर भी आप directly हमसे जुड़ सकते हैं question हो सकते हैं कुछ और सवाल हल करते हैं पुनहां आप लोग देख सकते हैं कि मैंने दो सवाल लिखे हुआ हैं इनको हल करते हैं पहला सवाल य हैंगे LHS left hand side और यह है हमारा RHS तो पहले हम लोग left hand side की value निकालेंगे फिर RHS से हम comparison करेंगे तुलना करेंगे और हमें A और B के मान मिल जाएंगे देखेगा इसको हल करने के लिए हमें जो हर है हमारा हर क्या है 5-2 under root 3 तो इसका पहले अगर हम RF निकाले तो RF क्या होगा इसक आया देता हूँ आपको यह भी आप याद रखेगा अगर इस type से कोई होता है A minus B under root C इस प्रकार से कोई अगर आपको form मिलता है तो इसका जो RF होगा वो होगा A plus B under root C यहनि simply हमें क्या करना है minus को plus में बदल देना है यह plus होता तो minus कर देना ठीक तो यह हो जाएगा हमारा 5 plus 2 root 3 अब इसी से हम उपर नीचे multiply कर देंगे तो हम क्या करेंगे LHS को लिख देंगे 5 plus 2 root 3 divided by 5 minus 2 root 3 इसको multiply करेंगे 5 plus 2 root 3 से उपर 5 plus 2 root 3 से नीचे ऐसा करने से क्या होगा उपर तो 5 plus 2 root 3 का गोणा हो रहा है दो बार तो इसका whole square हो जाएगा नीचे यहां देखिए फिर से वो minus B into A plus B बराबर A square minus B square तो हम इस सर्वसम्का का यहां पर इस्तेमाल कर देंगे तो नीचे हो जाएगा 5 minus 2 under root 3 और 5 plus 2 under root 3 का गोणा हो उपर हम लगाएंगे A plus B का whole square तो A square इनिए 5 का square plus B square तो 2 का square यहीं कि 4 under root 3 का square हो जाएगा 3 plus 2AB तो 2 into 5 into 2 root 3 A का square यहीं 5 का square plus B का square B में देखिए क्या है 2 under root 3 है तो 2 का square होगा 4 under root 3 का square होगा 3 तो 4 गोणा 3 plus 2AB तो 2 into 5 into 2 root 3 divided by A minus B into plus B A square minus B square A क्या है 5 तो 5 का square minus B square तो B क्या है 2 root 3 2 root 3 का square करोगे तो यह हो जाएगा 4 तिया 12 यहीं 4 गोणा 3 4 गोणा 3 और solve करेंगे 5 का square हो गया 25 plus 4 तिया हो गया 12 plus 7 दूनी 10 दूनी 20 20 under root 3 divided by 5 का square 25 minus 4 तिया 12 solve करेंगे 25 तो 12 हो जाएगा 37 plus 20 under root 3 divided by 25 में से 12 गट जाएगे 13 इसको और 13 देखिए पूरे के divide में है तो इसको में लिसकते हैं 37 बटे 13 plus 20 बटे 13 under root 3 यहीं की जो हमारा answer आया 37 बटे 13 plus 20 बटे 13 under root 3 जड़ा RHS से comparison कीजिए जहां यहां A लिखा है वहां पर कितना आ रहा है 37 बटे 13 तो A का मान आ जाएगा 37 Y 13 जहां पर B लिखा है वहां पर आ रहा 20 बटे 13 तो B की value आ जाएगे 20 Y 13 और under root 3 की जगे under root 3 है तो इस तरह से हमें A और B के मान मिल जाते हैं बात करते हैं अगले सवाल की यहां पर थोड़ा आप देख सकते हैं जो हर है हमारा वो है root 3 minus root 2 minus 1 और इस प्रकार का जो कोई भी हमने आपको भी पद नहीं बताया है कि इसका हम परमेकरण कैसे करेंगे तो इसको बहुत ध्याल से समझेगा बड़ा आसान होता है कोई दिक्कत नहीं है देखेगा इन सवालों में जब भी हमें पर्मे करना होता है तो हम क्या करते हैं यहाँ पर हम रूट 3 माइनस रूट 2 माइनस वान यह लिखा हुआ है इसमें हम क्या करते हैं रूट 3 माइनस रूट 2 निए शुरू के दो पदों को हम एक पद की तरह माल लेते हैं यनि कि अब हमारी ये दो पद नहोंगे बल्कि एक पद हो गया है जिसमें ये जो पहला पद है वो अपरमे है और दूसरा पद परमे है यनि ये कुछ-कुछ इस टाइप से हमारा बिवार करेगा कैसे? रूड बी प्लस ए इस प्रकार से बिवार करेगा और इसका जो परमेकरन गुणांक हमने आपको बताया है रूड बी माइनस ए ठीक है और रूड बी माइनस ए का क्या होगा? रूड बी प्लस ए तो यहाँ पर ये देखिए दो संख्या है अपरमे हैं तो इनको हम एक संख्या के रूप में माल लेंगे और minus 1 तो जब इसका हम परमेकरण करेंगे तो किसका गुणा करेंगे root 3 minus root 2 plus 1 इसका गुणा हम उपर भी कर देंगे root 3 minus root 2 plus 1 ठीक है अब उपर तो यहाँ 1 है तो 1 का गुणा इसमें होगा तो यह हो जाएगा root 3 minus root 2 plus 1 divided by यहाँ पर हम लगाएंगे फिर से वोई इसको पूरे को एक पद मानेंगे तो यह हमारा फिर से सरफ समका लगेगा कौन सा a minus b into a plus b बरावर a square minus b square तो उस हिसाब से हो जाएगा under root 3 minus under root 2 का square minus b कितना है 1, 1 का square 1 ही रहेगा इसको और solve करेंगे तो हो जाएगा root 3 minus root 2 plus 1 इसका square open करेंगे अब दिखें यहाँ क्या लगेगा यहाँ लगेगा a minus b का whole square बरावर a square plus b square minus 2ab a कितना हो जाएगा root 3 b हो जाएगा root 2 तो हम इस सरफ समका का है इस्तेमाल करेंगे तो a का square यहाँ रूट 3 का square क्या होगा 3 होगा plus b का square root 2 का square क्या होगा 2 होगा minus 2ab तो 2 root 3 और root 2 गुणा हो जाएगा तो root 6 हो जाएगा और minus का 1 ठीक है बरावर root 3 minus root 2 plus 1 divided by यहाँ दे कि 3 plus 2 5 हो जाएगा 5 minus 1 4 हो जाएगा 4 minus 2 root 6 4 minus 2 root 6 आप देखें क्या करना है root 3 minus root 2 plus 1 यहाँ पर देखें बेटा पहला जो पाद है वो है 4 और जो दूसरा पाद है वो है 2 under root 6 इसमें भी 2 का गुणा हो रहा है और कहीं न कहीं 4 का भी गुणान खंड एक 2 होता है तो नीचे हम 2 ले लेंगे common तो जब 4 मैंसे 2 common लेंगे तो कितना बचेगा 2 दो दूनी 4 मैंस 2 under root 6 मैंसे 2 common लेंगे बचेगा under root 6 देखिए 2 under root 6 मैंसे अगर 2 common लेते हैं तो under root 6 बचेगा 2 और under root 6 का गुणा हो जाएगा 2 under root 6 ठीक अब यहाँ पे जो हमारे पास नीचे जो पत बचा है वो है 2 minus root 6 यहीं किस प्रकार का इसी प्रकार का a minus root b a minus root b और इसका परमिकरण गुणा क्या होता है a plus root b ठीक है न तो हम फिर से इसका परमिकरण करेंगे यहीं इस सवाल में हमें 2 बार परमिकरण करना पढ़ेगा तो इसका हम क्या करेंगे उपर गुणा करेंगे कितने का 2 प्लस रूट 6 का और नीचे भी करेंगे 2 प्लस रूट 6 का ठीक न यहने 2 प्लस रूट 6 का उपर नीचे गुणा करेंगे अब क्या होगा अब हम इस पूरे पत का इसमें गुणा कर देंगे तो गुणा करेंगे 2 का पहले तो 2 under root 3 minus 2 under root 2 plus 2 root चक गुण होगा तो under root 18 फिर minus under root 12 plus कि under root 6 divided by 2 a minus b into a plus b a square minus b square तो 2 का square हो जाएगा 4 minus under root 6 का square हो जाएगा 6 हम इसको और solve कर लेंगे तो पहले हम संख्या देख लेते हैं यहापे कितने आई तो यहापे पूर्ण संख्या आई है 2 बाकी सब अपर्मे संख्या ग्रूप में हैं उनको भी देख लेते हैं तो यह हमारा है plus का 2 under root 3 यह जो की त्यों रहेगा यह है माइनस का 2 under root 2 यह जो की त्यों रहेगा यह है root 18 अब root 18 का अगर हम देखेंगे बीटा तो क्या होगा देखे 18 के गुणंखन जह हम करते हैं तो हो जाते हैं 2 गुणा 3 गुणा 3 देखिए 2 ती अच्छे च्छे ती अठारा वर्गमूर निकालना है तो यह 3 का जोड़ा बन जाएगा तीन आ जाएगा बाहर इसे लिख सकते हैं 3 under root 2 तो 18 root को हम लिख देंगे प्लस के 3 under root 2 ठीक अब बात करते हैं 12 की देखे root 12 12 की जह हम factor करेंगे तो यह हो जाएगे 2 गुणा 2 गुणा 3 यहाँ पर 2 का जोड़ा बन जाएगा तो 2 बाहरा जाएगा 2 root 3 यह हो जाएगा हमारा minus का 2 root 3 अब बात करते है root 6 की तो यह root 6 ही रहेगा पूरा का पूरा root 6 divided by 2 है 4 मैंसे 6 गटाओगी तो minus के 2 आएगे minus के 2 का 2 में गुणा करेंगे तो minus के 4 आजाएगे अब हम solve कर लेंगे देखेंगे ध्यान से क्या हो रहा है इसको यहाँ लग देखते है 2 जो कितो आएगा अब देखें 2 under root 3 यह है और 2 under root 3 यह मैंस के है यह plus के तो यह cancel हो जाएगे minus के 2 under root 2 यह है plus के 3 under root 2 यह है तो plus का under root 2 बचेगा बारा हो जाएगा answer ठीक है तो इस तरह से आप लोग अपने किताब में जो सवाल दिये गए है उन्हें हल कीजिए जादा से जादा सवाल लगाईएगा जो भी सवाल आपको नहीं आता है photos की खीचे crop करके telegram group पर बेज़ दीजिए मैं उसका answer आपको solve गर के भीज़ दूँगा यदि उसमें कोई doubt रहता है समझ में नहीं आता है आप वहाँ पूछेगा मैं class में explain कर दूँगा आप मिलते हैं अगली class में